ब्राट टू यू बाई माई लेवन सर्कल विन फर्स्ट प्राइज महिंद राथार डाउनलोड दी आप नाउ महिंद्र सिंग धोनी विराट कोली के बाद भारती टीम का नेतरित्व अब रोहिद शर्मा कर रहे हैं आने वाला एश्यकप और टीट्विंडी वर्लकप रोहिद की कप्तानी का बड़ा इमतेहान होगा अभी तक उनकी कप्तानी में ज्यादातर नतीजे भारत के पक्षमे रहे हैं ऐसे में सभी को ये उमीद है कि भारत रोहिद के कप्तानी में आठवी बार एश्यकप और दूसरी बार टीट्विंडी वर्लकप की ट्रॉफी उठाएगा कप्तानी को लेकर पिछले काफी समय से बात होती रही है किसी को पूर्व कप्तान महिंदर सिंग धोनी पसंद आये हैं तो किसी को विराट कोली की कप्तानी अच्छे लगी है कुछ ने तो रोहित, विराट और धोनी की कपतानी के बीच तुल्ना करनी भी शुरू कर दी इसी सब पर सौरव गांगुली ने रोहित की कपतानी को लेकर एक बड़ा बयान दिया है सौरव ने मौझूदा भारती कप्तान रोहिट शर्मा के लिए कहा कि रोहिट शर्मा साफ तोर से थोड़े शान्त हैं जो चीजों को बहुत धैर और सतर्ग तरीके से लेते हैं वो अक्रामक तरीके से कप्तानी नहीं करते रोहिट को हमें थोड़ा समय देना चाहिए और दिगज कप्तान महिंदर सिंग धोनी और विराट कोली जैसों से तुलना से पहले उन्हें ज्यादा समय दिया जाना चाहिए भारत ने पिछले कुछ साल में महान कप्तान दिये हैं धोनी जिन्होंने बदलाव के दौर को शांदार तरीके से समाला और केवल भारत के लिए नहीं बलकि अपनी फ्रेंचाइजी चेन नहीं सूपर किंग्स के लिए भी सफलता हासिल की उनके बाद विराट को लिया आए जिनका रिकॉर्ड भी शांदार है वो एक अलग तरह के कप्तान थे उन्होंने चीजों को अलग तरह से किया हर व्यक्ती अलग होता है लेकिन जो मायने रखता है वो नतीजा है आपके पास कितनी जीत है और कितनी हार है मैं कप्तानों की तुलना नहीं करता और किसी की कप्तानी करने का अपना अलग तरीका होता है तो सौरों गॉंगली ने तो बता दिया कि उनके लिए कप्तानी में तुलना कितना मानिय रख किले अब आप बताएं कि आप गॉंगली की इस बाद से कितना इतिफाक रते हैं हमें कमेंट करें और बताएं कि आप उस बाद से कहां तक सैमत हैं मेरे साथ जुड़िये मनाने के लिए क्रिकेट का सबसे बड़ा तेखा मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब जानने के लिए हर अपडेट लाइव अनालेसिस, स्पेशल इटिव्यूज डाउनलोड कीजिए स्पोर्ट्स तक एम